जब उनको एक तरीके से अंतरिम बेल मिला तो उसमें ये नहीं कहा गया था ना कि आपको रैली नहीं करना है।
रैली कर सकते।
तो अगर प्रोटोकॉल है, आप एक कमेटी बनाइए, एम्स के डॉक्टर हैं, पीजीआई के डॉक्टर हैं, अगर वह कहते हैं इनको अगर बेल की रिक्वायरमेंट है तो एक तरीके से पुनः कोर्ट में जा सकते हैं कि मुझको बेल दिया जाए। अब जो एसी में बैठा है उसको तो कई रोग है, जबकि प्रोटोकॉल है अगर कोई पेशेंट आईसीयू में गया, एक घंटे बाद वह दो दिन आईसीयू में रहा, एक घंटे बाद वह नॉर्मल जेल में चला जाएगा।
नमस्कार, मैं सचिन कुमार और आप देख रहे हैं saugandh tv. kejriwal को एक और झटका मिला सुप्रीम कोर्ट से। उन्होंने 7 दिन की अर्जी डाली थी कि 7 दिन हमारी जो राहत है बढ़ा दी जाए, क्योंकि तबीयत उनकी सही नहीं रहती है, जांच करवाना वगैरह था। लेकिन उनकी जो बेल अर्जी थी उन्हें कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट खारिज कर दी। जनता से जानते हैं क्या लगता है आपको इस पर?
देखिए, अगर हम तो कहेंगे अगर उन्होंने अर्जी दिया है, अगर उनका मेडिकल रिपोर्ट के आधार पे है, बैकग्राउंड मेडिकल है, तो उनको एक बार विचार करना चाहिए। क्योंकि राम रहीम भी बेल पे, कई ऐसे नेता हैं अगर देखेंगे जिनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का वगैरह केसें हैं, घोटाला के केस है, लेकिन उनको कहीं ना कहीं मिला है। हो सकता है उनके सही से रिपोर्ट उन्होंने न लगाया होगा, लेकिन अगर उनको मेडिकल संबंधित अगर कोई दिक्कत है तो उनको बेल होना चाहिए हमारे हिसाब से। अगर उनको ये है, आप ये कह सकते हैं कि मेडिकल बेल है, तब तक आप कोई पॉलिटिकल एजेंडा आप नहीं कर सकते, कोई मीटिंग नहीं कर सकते, कोई रैली नहीं कर सकते, कहीं आप सार्वजनिक प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप बोल नहीं सकते। ये चीज़ें करनी चाहिए।
लेकिन जब से उन्हें राहत मिली है, जब बेल से बाहर आए तब से वो सीधा रैली में ही भिड़ गए हैं।
नहीं, देखिए, जब उनको एक तरीके से अंतरिम बेल मिला तो उसमें ये नहीं कहा गया था ना कि आपको रैली नहीं करना है।
रैली कर सकते हैं।
हाँ, रैली कर सकते हैं, और रैली के चुनाव के लिए ही छूटे हैं, ये चीज़ें हैं। लेकिन जब उन्होंने मेडिकल बैकग्राउंड उन्होंने दिखाया, देखिए क्या है, कई चीज़ें हैं। अभी एक यूपी में आप घटना देखे होंगे मुख्तार अंसारी का। अगर कोई भी कैदी, मैं कहता हूँ मुख्तार अंसारी मुसलमान था, मुसलमान है थे, इसकी बात नहीं, मैं एक जनरल पेशेंट के हिसाब से मैं कहता हूँ, अगर कोई भी पेशेंट अगर इतना क्रिटिकल है कि उसको आईसीयू में एडमिट किया जाए और तुरंत उसको नॉर्मल जेल में डाल दिया जाए और फिर उसका एक तरीके से दो से 3 दिन बाद उसकी डेथ हो सकती है, तो किसी के साथ घटना घट सकती है ना, ये चीज़ें हैं। तो अगर प्रोटोकॉल है, आप एक कमेटी बनाइए, एम्स के डॉक्टर हैं, पीजीआई के डॉक्टर हैं, अगर वह कहते हैं इनको अगर बेल की रिक्वायरमेंट है तो एक तरीके से पुनः कोर्ट में जा सकते हैं कि मुझको बेल दिया जाए। ऐसा नहीं है। देखिए क्या है, आज हम ये सोचे कि इनको बेल नहीं मिला तो अच्छा है, ऐसी बात नहीं है, कल किसी और के साथ हो सकता है, क्योंकि एज भी तो है, लगभग 50-60 साल के करीब है। तो हर लोग आज के समय डायबिटीज है, हाइपरटेंशन है, कई कार्डियक आदमी को दिक्कत, ये तो किसी को भी हो सकता है।
लोग ये भी कहते हैं कि बड़े लोग को बड़े सारी बीमारियां भी होती है।
नहीं, ऐसा क्या होता है ना कि जैसे आप हम अभी एसी में तो नहीं है ना, हमें तो पसीना हो रहा है ना। अब जो एसी में बैठा है उसको तो कई रोग है, लेकिन उसका क्या है कि एक तरीके से उतना हाइजीन मेंटेन है, ये सब मेंटेन है, उसका एक तरीके से क्या चीज़ खाना है, क्या चीज़ नहीं खाना है, कितने बजे, उस हिसाब से तो उसका एक तरीके से मेंटेन है।
तो मैं यही कहूँगा कि ऐसा कोई नहीं है। अगर कोई भी नेता हो, अगर मेडिकल रिपोर्ट उनका सही है तो उन पर कोई अफवाह नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा है तो राम रहीम को सुने हैं 50 दिन का बेल मिला है, राम रहीम को भी बेल मिल गया, तो उसको किस आधार पे दिया गया? ऐसा नहीं है, सबको उसी दृष्टि से नहीं देखना चाहिए। अगर कोर्ट ने रिजेक्ट किया तो जो भी उनके डॉक्यूमेंट्स है अगर वो अटैच करते हैं, अगर उनको लगेगा तो कोर्ट उनको दे सकता है।
क्या लगता है कहीं ना कहीं डॉक्यूमेंट कुछ ऐसा छूट गया है,
हाँ, ये भी हो सकता है, जैसे अभी हेमंत सोरेन के मामले में हुआ कि पूरा डॉक्यूमेंट्स इनके नहीं लगे हैं इसलिए इनको बेल नहीं दिया जाएगा, जबकि उसी मामले में kejriwal को दिया गया। अगर देखा जाए कई लोग कह सकते हैं कि ऐसा है, न्यायपालिका जो है वो कास्टिज्म करता है, kejriwal को प्रचार दे सकता है लेकिन हेमंत सोरेन को नहीं दिया। वही चुनाव है, वही 5 साल चुनाव आएगा, महापर्व आएगा, तो ऐसा नहीं है। हर लोगों का हर कंडीशन है और वो उन्होंने क्या कहा क्या नहीं कहा, क्या दलील रखी, ये सब बहुत मायने रखता है। ये चीज़ें हैं।
क्या लगता है बेल मिलनी चाहिए थी?
नहीं, बेल अगर मेडिकल अगर उनको रिक्वायरमेंट है, अगर वेट उनका 10 किलो एक तरीके से आप कहिए 22 मार्च या 21 मार्च को अगर अब तक उनका घटा है तो इतना तो नहीं घटना चाहिए, किसी के साथ नहीं घटना चाहिए। अगर है तो अगर मैं मेडिकल के बेल रिपोर्ट के आधार पे है तो उनको मिलना चाहिए, चाहे जो भी हो। अगर मेडिकल नहीं है तो उनको बेल नहीं मिलना चाहिए, ये मैं कहूँगा। ये चीज़ें हैं।
तबीयत को ज़्यादा ज़रूरी है।
हाँ, अगर रिक्वायरमेंट है, क्योंकि देखिए क्या है कि एक तरीके से वह भी हमारे धरोहर है। सब तो kejriwal नहीं बन सकता ना, सब मोदी नहीं बन सकता ना, सब आडवाणी नहीं बन सकता। तो जो भी है, अगर उनको मेडिकल रिपोर्ट के अगर डॉक्यूमेंट सही है या आप कमेटी बनाइए, तो अगर कमेटी अगर उनको कहती है कि नहीं इनको ये दिक्कत है तो आप उनको दीजिए, क्योंकि ऐसा घटना हुआ ना, मुख्तार अंसारी का डेथ हुआ ना, अब बताया गया कि कार्डियक में ये हो गया, इनको सर्जरी की आवश्यकता थी, इन्होंने सामान्य मेडिकल कॉलेज से फिर जेल में वापस ला दिए, जबकि प्रोटोकॉल है अगर कोई पेशेंट आईसीयू में गया, 1 घंटे बाद वह दो दिन आईसीयू में रहा, 1 घंटे बाद वह नॉर्मल जेल में चला जाएगा। नहीं, उसको आईसीयू से फिर एक नॉर्मल पे आप ले जाइए, फिर उसको हिसाब से उसको शिफ्ट करिए। तो ऐसी घटना ना हो, हम तो यही कहेंगे।
तो जैसा कि आपने देखा, कहीं ना कहीं जनता बोली बेल मिलनी चाहिए, तो भले कुछ दिक्कत होगी डॉक्यूमेंट में, डॉक्यूमेंट उन्होंने प्रॉपर नहीं दिया होगा, इस वजह से बेल खारिज हो सकती थी। और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे saugandh tv. धन्यवाद।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।